नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका एक बार फिर से Today Talk के इस वीडियो में। दोस्तों, इस वीडियो में मैं बात करने वाला हूं PTET 2 year course वालों के रिजल्ट को लेकर, साथ ही PTET 4 year course वालों के लिए एक नया नोटिस जारी किया है। इस नोटिफिकेशन को भी आपको समझना ज़रूरी है, ठीक है। जो 2 ईयर पीटीटी कोर्स करने वाले हैं, जो बीएड वाले स्टूडेंट हैं, वो भी इस नोटिस को ध्यान से ज़रूर देखें, क्योंकि आगे आपको कुछ ऐसा ही प्रोसेस देखने को मिल सकता है। तो आपको पहले से इन बातों का ध्यान रहे, इसलिए आप इस नोटिस को ज़रूर एक बार देख लीजिएगा। चलिए, पहले मैं आपको ये नोटिस ही दिखा देता हूँ, उसके बाद में मैं आगे की बात करूँगा कि आपका रिज़ल्ट है वो कब आएगा, ठीक है। हो सकता है आज ही आपका रिज़ल्ट आए, इसके बारे में मैं आगे आपको बताने वाला हूँ। यहाँ पर देखिए कि राजकीय डूंगर कॉलेज के द्वारा एक नोटिस है वो जारी किया गया है, ठीक है। इस नोटिस में क्या लिखा है वो देख लीजिए कि इसमें इंपॉर्टेंट बातें देखिए, काउंसलिंग की डेट का आपको सबको पता है, जो एक काउंसलिंग फ़ीस है वो डिपॉजिट करना आपको 9 तारीख से लेकर 14 तारीख को, ये सब बातें आपको पता है। मैंने पहले ही इन सब चीज़ों को लेकर आपको अपडेट करवा दिया है। यहाँ पर कुछ नया है वो चीज़ आपको समझनी है, ठीक है, कि ये काम कैसे करना है आपको। देखिए, प्रथम काउंसलिंग की जो लिस्ट है वो आपकी 16 तारीख को जारी कर दी जाएगी, ठीक है। उस लिस्ट में आप अपना नाम देख लोगे। उसके बाद में आप बाईस हज़ार रुपये जो शुल्क है वो ऑनलाइन या बैंक के चालान द्वारा आप जमा करवाओगे। तो इसकी डेट रहेगी 16 तारीख से लेकर 23 तारीख के बीच, ठीक है। अब आपको क्या करना है कि रिपोर्टिंग करनी है। अब इस बार जो है कुछ चेंज हो गया है, रिपोर्टिंग ऑनलाइन आपको करनी पड़ेगी। पीछे के सालों में रिपोर्टिंग आपको जाकर करवानी थी, डॉक्यूमेंट साथ में लेकर जाना था, ठीक है। लेकिन इस बार आपकी रिपोर्टिंग है वो ऑनलाइन होगी। तो कुछ बच्चे पूछ रहे हैं कि सर ऑनलाइन रिपोर्टिंग में जो डॉक्यूमेंट है वो हम कैसे लेकर जाएंगे। तो देखिए, ऑनलाइन आपकी रिपोर्टिंग हो जाएगी, आपका जो डॉक्यूमेंट्स है, जो भी डॉक्यूमेंट्स होंगे वो हो सकता है आपको ऑनलाइन ही सबमिट करना पड़े, ठीक है। या तो मेल से या फिर कैसे भी वो आपसे डॉक्यूमेंट है वो सबमिट करने का बोल सकते हैं। तो आप इस बात का ध्यान रखें कि आप अपने डॉक्यूमेंट है वो तैयार कर लें, हो सकता है ऑनलाइन आपको सबमिट करना पड़े, या हो सकता है कि जो डॉक्यूमेंट्स है वो बाद में चेक करे, ठीक है, बाद में आपसे मंगवाए, ऐसा भी हो सकता है। इसके बाद में जो 2 ईयर बीएड कोर्स वाले हैं उनके रिज़ल्ट की हम बात करें तो देखिए, या तो आज आपका रिज़ल्ट है डिक्लेयर हो जाएगा, ठीक है। और पिछली बार जैसे बीएसटीसी का रिज़ल्ट आया था सडनली और पीटीटी 4 ईयर कोर्स वालों का रिज़ल्ट आया था सडनली, वैसे ही हो सकता है कि जो 2 ईयर कोर्स वाले हैं उनका रिज़ल्ट है वो भी आज आपको देखने को मिले, ठीक है। आज अगर आपका रिज़ल्ट नहीं आएगा तो फिर आप ग्यारह या बारह तारीख को मानकर चलिए आपका रिजल्ट आएगा, ठीक है। क्योंकि फिर बीच में आपका संडे आ गया और संडे के बाद में मंडे या ट्यूसडे को, मंडे को भी पॉसिबिलिटी कम है, ट्यूसडे को हो सकता है आपका रिजल्ट है डिक्लेयर हो जाए, ठीक है। तो टू ईयर जो बीएड कोर्स वाले हैं वो या तो आज ज़रूर ध्यान रखें, कोई भी वीडियो है आ सकता है मेरा रिज़ल्ट को लेकर वापस, ठीक है, या फिर आपका रिज़ल्ट ग्यारह या बारह तारीख को देखने को मिल सकता है, ठीक है। ऐसी पॉसिबिलिटी है, संभावना है, ठीक है। मैंने जहाँ तक पता किया है तो यही समझ में आया है कि अगर आज आपका रिज़ल्ट डिक्लेयर नहीं होगा तो फिर ग्यारह या बारह तारीख को, ज़्यादा पॉसिबिलिटी बारह तारीख को है, हो सकता है बारह तारीख को आपका रिज़ल्ट देखने को मिले। तो इस नोटिस के बारे में जो फोर ईयर वाले हैं वो ज़रूर ध्यान दें, साथ ही टू ईयर बीएड कोर्स वाले भी ध्यान दें, ऐसा आपका आगे का प्रोसेस हो सकता है, ठीक है। आपको ऑनलाइन डॉक्यूमेंट कैसे सबमिट करने हैं इसके बारे में मैं आपको आगे अपडेट कर दूंगा। तो अभी तक आपने चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब कर ले, साथ ही बेल आइकन को प्रेस कर दे ताकि आगे जो भी वीडियो आए उसकी नोटिफिकेशन आपको मिलती रहे। Thanks for watching, मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद।